Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो लाइक दिस वीडियो। देखते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है, क्या सोच रहे हैं आपको लेकर। देखो गाइस, यहाँ पर आपके पार्टनर की एनर्जी क्या निकल कर आई है। डेफिनेटली इस रीडिंग को आप पूरा सुनिएगा एंड आप रीडिंग से बहुत कुछ उसमें सुनते हैं आप, ठीक है। लेकिन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप जो भी सुनते हैं उसको सीखते भी जाएं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। अभी शुरुआत में आपको ये चीज़ ऐसी नज़र आती है कि सिर्फ रीडिंग सुनना इंपॉर्टेंट है, लेकिन बाद में आपको समझ में आता है कि रीडिंग समझना और उसको अप्लाई करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। तो आपके पार्टनर की एनर्जी राइट नाउ क्या है? मतलब यहाँ पर आपके जो पार्टनर है ना, सबसे पहला सवाल यूनिवर्स से ये कर रहे हैं, लगातार इस पर्सन के दिमाग में ये चल रहा है परमात्मा को लेकर कि मेरी ज़िंदगी में मुझे इतनी तकलीफ़ क्यों दी आपने, आपको मेरे से क्या दुश्मनी है, बचपन से लेकर अभी तक मेरी लाइफ में कभी कुछ ज़्यादा अच्छा रहा नहीं है और मुझे हमेशा ही ज़िंदगी में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ परेशानी देखनी पड़ी है। मैं कितना हंसता खेलता सा लड़का या हंसती खेलती सी लड़की थी, सब कुछ था मेरे पास, मतलब एटलीस्ट मुझे ये तो था कि ठीक है मैं अपनी लाइफ में सब कुछ कर लूँगा या कर लूँगी, या फिर मेरे को हंसता खेलता रहना अच्छा लगता था, खुश मिजाज इंसान। लेकिन अब तो मेरी ज़िंदगी ऐसी हो गई है कि अब तो मुझे कुछ समझ में ही नहीं आता है, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आता कि हो क्या रहा है। तो आखिर मेरे से प्रॉब्लम क्या है, आपको मेरे से क्या दिक्कत है, एक्चुअली में दिक्कत क्या है आपको मेरे से, आपने मुझे इतनी तकलीफ़ क्यों दी, क्या परेशानी क्या है। तो यूनिवर्स इस पर्सन को कहते हैं कि आप चोजन वन हैं, ठीक है, आप चोजन वन हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, आप चोजन वन हैं। यहाँ पर जब भी आपके पार्टनर इस तरीके सवाल करते हैं तो यूनिवर्स इस पर्सन को समझाने की कोशिश करते हैं कि आप चोजन वन हैं, आप दुनिया से अलग हैं, आप अलग हैं, इसीलिए आपको ये चीज़ें मिली हैं। जैसे आ, बिल्कुल ऐसे समझें कि आपकी लाइफ एक मूवी की तरह है, ठीक है। एक मूवी है, एक मूवी शूट हुई है और उस मूवी में आपको कोई रोल प्ले करने के लिए दिया गया है और आप मान लीजिए एक्टर का रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है, बेस्ट एक्टर का। तो आपको बेस्ट एक्टर का रोल इसीलिए दिया गया है क्योंकि वहाँ पर जितने लोग भी उस ऑडिशन को देने के लिए आए थे उन सब में सबसे बेस्ट रोल आप प्ले कर रहे थे, सबसे अच्छा आपको लगा होगा डायरेक्टर को, तब जाकर उसने वो जो बेस्ट रोल था वो आपको दिया। उसी तरीके से यूनिवर्स इस पर्सन को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये ज़िंदगी जो आपको मिली है ना, इसको एक मूवी की तरह लो कि परमात्मा ने एक मूवी एक मूवी बनाई है जिस मूवी में आपको कुछ रोल दिए हुए हैं कि ये वाले रोल आपको प्ले करने हैं, ठीक है। और जिस दिन मूवी ख़त्म हो जाएगी आप अपने अपने घर चले जाएंगे। मतलब जब होता है ना कि मूवी ख़त्म हो जाती है, जब पूरी शूटिंग हो जाती है तो इंसान अपने अपने घर चला जाता है, जो भी एक्टर एक्ट्रेसेस होते हैं। उसी तरीके से यूनिवर्स इस पर्सन को समझाता है कि जिस दिन मूवी ख़त्म हो जाएगी, यानी कि आपकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी, उस दिन आप भी अपने अपने घर चले जाएंगे। तो कुल मिला के आपको अगर हमने मतलब ज़्यादा कठिन रोल दिया है या आपको बहुत ज़्यादा हार्ड रोल दिया है तो इसलिए दिया है क्योंकि आप उसके लायक हैं, आप उस रोल को निभाने के लायक, इसीलिए दिया है। कमज़ोर लोगों को नहीं देते या जो अच्छी एक्टिंग नहीं कर सकते उनको नहीं देते, राइट। उनको पता है कि ये इंसान जो है वो अच्छी एक्टिंग कर सकता है, ठीक है, इसी वजह से उनको ये वाला रोल मिला हुआ है। तो वो एनर्जी चोजन वन में दिखाई देती है। काफ़ी सारे लोग मेरे भी ऐसे व्यूअर्स होंगे जिनके मन में यही सवाल होगा कि परमात्मा ने मेरे साथ ही ऐसा किया है। कारण है आपका, क्योंकि आप उस रोल को निभाने के लिए सक्षम हैं, इसीलिए, ठीक है। और जिस दिन मूवी खत्म, क्योंकि आपको तो पता है कि एक मूवी ही चल रही है बेसिकली, एक लाइफ आपकी एक मूवी है, ठीक है। और जिस दिन मूवी खत्म उस दिन लाइफ खत्म, ओके। तो यहाँ पर जिस दिन लाइफ खत्म उस दिन मूवी खत्म, तो यहाँ पर वो एनर्जी है उसके ना। उसके बाद आपके पार्टनर का दिमाग खराब इसलिए भी होता है कि सडनली इतने सारे एस्ट्रल एक्सपीरियंसेस इस पर्सन को होने लगे। कोई इंसान भक्ति ना करता हो, पूजा पाठ ना करता हो, बिल्कुल भी कुछ भी ना जानता हो स्पिरिचुअलिटी के बारे में, उनकी भी अवेकनिंग होती है, ठीक है। उनकी भी अगर इस लाइफ टाइम में सडनली अवेकनिंग लिखी हुई है या dark night of the soul लिखा हुआ है तो उनकी होती है। अब उन लोगों का सवाल होता है कि मैंने तो लाइफ में कभी भक्ति नहीं की, ठीक है, मैं तो इस लाइफ टाइम में कभी भक्ति नहीं की, कभी एक दिया भी नहीं जलाया, कोई मेडिटेशन कोई साधना कुछ नहीं, फिर कहाँ से मेरी अवेकनिंग हो गई। तो अवेकनिंग इस पर तो निर्भर कतई नहीं करती है कि आप इस लाइफ टाइम में कितनी पूजा पाठ की हो, ये इस चीज़ पर निर्भर करती है कि आपके पास लाइफ में आपने सोल ग्रोथ कितनी कर रखी है और इस लाइफ टाइम में आप किस पर्टिकुलर चीज़ के लिए बने हुए हैं। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए बने हुए हैं और पास्ट लाइफ में आपने सोल ग्रोथ बहुत ज़्यादा की कर रखी है तो इस लाइफ टाइम में ऑटोमेटिक आपकी कुंडलिनी अवेकन होगी बिना किसी साधना के। वो यूनिवर्स के थ्रू होगी, आपके स्पिरिट गाइड्स के थ्रू होगी, एंजल्स के थ्रू होगी। तो यहाँ पर ना आपके पर्सन को जब ये एस्ट्रल एक्सपीरियंसेस होते हैं ना, और जब इनकी तरफ इस तरह की वीडियोस आते हैं जिनमें सेम चीज़ें बताई जाती हैं जो आप रेजोनेट करती हैं इस पर्सन से, तो इनका दिमाग ख़राब होता है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया ऐसा, मैं तो कोई मेडिटेशन साधना कुछ भी नहीं करता, फिर मेरे साथ ये सारी चीज़ें कैसे हो रही हैं।
आप शुरुआत में भले ही ना करते हो, लेकिन एक बार चीज़ें शुरू होने लगती है तो यूनिवर्स आपसे करवाने लगते हैं। धीरे धीरे वो आपकी तरफ गाइडेंस भेजेंगे कि आप ये करना शुरू करें। शुरुआत में भले ही आप नहीं करते हो, एक्सीडेंटल आपकी कुंडलिनी अवेकन हुई, लेकिन बाद में आपको मेडिटेशन करने के लिए फोर्स किया जाता है या फिर किसी तरह की पूजा पाठ साधना करने के लिए फोर्स किया जाता है, योगा करने के लिए आपको कहा जाता है। तो ये चीज़ भी इस पर्सन के माइंड में चल रही है लगातार। इसके अलावा आपके जो पर्सन है वो इमोशनली ब्रेक हो चुके हैं, लेकिन इमोशनली ब्रोकन का कार्ड है, मतलब इमोशनली इस पर्सन को तोड़ दिया गया है पूरी तरीके से। तो इस पर्सन का सवाल एक परमात्मा से ये भी रहता है कि मुझे ही भावनात्मक तौर पर इतना कष्ट मिला है। देखिए मैं आपको बताती हूँ, स्पिरिचुअल अवेकनिंग में आपको सिर्फ और सिर्फ भावनात्मक कष्ट नहीं मिलता है। स्पिरिचुअल अवेकनिंग सबके लिए आ, एक तरीके से हम ये कहते हैं कि उस समय पर आपके पाप कर्म निकलते हैं पास्ट लाइफ के, ठीक है। जो भी आपने पास्ट लाइफ में बैड कर्मास क्रिएट किए होते हैं, इस लाइफ टाइम में बैड कर्मास क्रिएट किए होते हैं प्रारब्ध से जो है, तो वो स्पिरिचुअल अवेकनिंग में निकलते हैं सबसे पहले। तो इसमें मेंटली भी परमात्मा तोड़ते हैं आपको, इमोशनली भी तोड़ते हैं, यानी कि मानसिक तौर पे भी तोड़ा जाता है, भावनात्मक तौर पे भी तोड़ा जाता है। <clears throat> फाइनेंशियल लॉसेज होते हैं, ठीक है, आपको स्पिरिचुअली यानी सोल से तोड़ा जाता है। इसके अलावा आपको मेंटली, इमोशनली, फाइनेंशियली, स्पिरिचुअली और फिजिकली बहुत सारे लोगों को हेल्थ इश्यूज होते हैं, पीड़ा होती है, शरीर में पीड़ा होती है, दर्द होने लगता है, ये वो। तो ये इस पर निर्भर करता है किसको क्या ज़्यादा मिलेगा। कुछ लोगों को फाइनेंशियल लॉसेज ज़्यादा मिलते हैं क्योंकि उनका फाइनेंसेस से रिलेटेड पास्ट लाइफ कर्मा है। कुछ लोगों को इमोशनल लॉसेज ज़्यादा मिलते हैं क्योंकि उनका भावनात्मक तौर पर उन्होंने लोगों को बहुत कष्ट दिया था। किसी किसी को मानसिक पीड़ा बहुत मिलती है क्योंकि उन्होंने मानसिक तौर पर लोगों को सताया था। कुछ लोगों को हेल्थ इश्यूज बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि उनने किसी को शारीरिक पीड़ा दे दे रखी थी पास्ट लाइफ में, शारीरिक पीड़ा दी है उन्होंने किसी को। तो मतलब ये होता है कि यूनिवर्स आपको तोड़ते पांचों चीज़ों से हैं, लेकिन ये होता है कि किसी को कुछ ज़्यादा फेस करना पड़ता है, किसी को कुछ कम फेस करना पड़ता है। वो इस पर निर्भर करता है कि पास्ट लाइफ कर्मा स्ट्रांगली आपका किस चीज़ से जुड़ा है। जिस चीज़ से जुड़ा होगा वही चीज़ आपको सबसे ज़्यादा फेस करनी पड़ती है। तो आपका पर्सन का हो सकता है कि उन्होंने भावनात्मक तौर पर लोगों को बहुत ज़्यादा तोड़ा हो, तकलीफ दी हो, लोगों की भावनाओं की कदर ना की हो, लोगों को भावनात्मक तौर पर बहुत सताया हो। तो इस पर्सन को इस समय पर जो सबसे ज़्यादा तकलीफ होती है, इमोशनली ब्रोकन का कार्ड है। जैसे वो लगता है कि फाइनेंसेस इस पर्सन के उतने ज़्यादा प्रॉब्लम में नहीं आते, इसको पर्सन को सबसे ज़्यादा तकलीफ होती है। इमोशनली भाव इमोशनली लाइक भावनात्मक तौर पर लोग इस पर्सन को तोड़ते हैं, इनकी इनकी भावनाओं का मजाक उड़ाते हैं, इनकी फीलिंग्स को हर्ट करते हैं। तो क्योंकि इस पर्सन ने यहीं से कर्मा क्रिएट किया था, तो मतलब चीज़ें तो आपको परमात्मा हर तरफ से देता है, यानी तोड़ता वो पांचों चीज़ों से है आपको, लेकिन एक एक दो चीज़ों में आपको एक्स्ट्रा तकलीफ झेलनी पड़ती है, वो आपका पास्ट लाइफ प्रारब्ध होता है, जिसकी वजह से आपको कहीं ना कहीं उस पर्टिकुलर चीज़ में चाहे तो हेल्थ इश्यूज बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, एक्सट्रीम कुछ लोगों को होते हैं, कुछ लोगों को एक्सट्रीम लेवल पर होते हैं, ठीक है। कुछ लोगों को मानसिक पीड़ा होती है, कुछ लोगों को हेलुसिनेशन हो जाते हैं, कुछ लोग मानसिक पीड़ा में ऐसे हो जाते हैं, पागल से हो जाते हैं। तो ये निर्भर करता है आपकी कि आपका पास्ट लाइफ कर्मा किस तरीके का रहा है।
ठीक है ना। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन पर ईश्वर की बहुत असीम कृपा हो जाए, वो भी परमात्मा पर पूरा विश्वास करते हैं, तो परमात्मा उन्हें बहुत गंदी सिचुएशन से भी बाहर निकाल लेते हैं। उनके बहुत ज़्यादा प्रारब्ध गंदे वाले भी होते हैं ना, फिर भी उनको इतनी तकलीफ नहीं होती क्योंकि उनका विश्वास दृढ़ होता है इस लाइफ टाइम में। तो ये निर्भर करता है कि आप कैसा झेलेंगे, कि आपकी खुद की कैपेसिटी क्या है, ठीक है ना। कॉन्फ्लिक्ट की एनर्जी दिखा रही है कि आपके पर्सन की लाइफ में लोग हमेशा उस पर्सन से लड़ते ही झगड़ते रहते हैं, कोई भी कुछ भी बोल के निकल जाता है, इस पर्सन की भावनाओं को ठेस पहुंचा कर निकल जाता है, इनको तकलीफ देकर निकल जाता है। तो इनकी, इनको बड़ी तकलीफ होती है कि लोग मेरी भावनाओं की कद्र नहीं करते, मुझसे झगड़ा करते हैं, मैंने लोगों के लिए इतना किया फिर भी ये लोग ऐसा करते हैं। दूसरा, चाइल्ड का भी कार्ड है, इनर चाइल्ड फियर है। बचपन से ही इस पर्सन ने यही सारी चीज़ें देखी, नौटंकीबाजी इस पर्सन ने पूरी ज़िंदगी अपनी देखी है और ये पर्सन यही कहने की कोशिश है, पूरी नौटंकी इस पर्सन ने देखी है बचपन से लेकर अभी तक, यही यही चलता आ रहा है ज़िंदगी में, चेंज ही नहीं हो रही सिचुएशन। कुछ लोग होते हैं ना जो कहते हैं कि बार बार सेम चीज़ होती है मेरे साथ, चेंज ही नहीं हो रही सिचुएशन, हर बार वही चीज़ें होती हैं, हर बार बनते काम रुक जाते हैं, ऐसा हो जाता है वैसा हो जाता है। कारण क्योंकि वो चीज़ें आपके सबकॉन्शियस में बैठी हुई हैं और सबकॉन्शियस रिप्रोग्रामिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे पहले आपके अंदर कौन सा फियर बैठा हुआ है, कौन सा ब्लॉकेज बना हुआ है, ये आपको जानने की इंपॉर्टेंट ज़रूरत होती है, ठीक है। तो या तो आप इसको क्या बोलते हैं मेडिटेशन से जान सकते हैं, यूनिवर्स से पूछ सकते हैं, ठीक है, या फिर पर्सनल रीडिंग से जान सकते हैं कि आपके अंदर एक्चुअली में कौन सा ब्लॉकेज है, क्या है ऐसा जो आपको अपने सबकॉन्शियस से हटाने की ज़रूरत है, जो आपकी सक्सेस में या आपकी लव लाइफ में, ग्रोथ में, हर चीज़ में रुकावट बना हुआ है। आपके पर्सन के इनर चाइल्ड फियर्स हैं। इनर चाइल्ड फियर जो बचपन में इस पर्सन को लोगों ने भावना इनकी हर्ट की, इनको मानसिक पीड़ा दिया, जो भी इनके साथ बचपन में हुआ, ठीक है। और अब यहाँ पर ना बच्चों से रिलेटेड इस पर्सन को बहुत ज़्यादा मतलब टेंशन होती है। एक तो इन्हीं इन्हीं के इनर चाइल्ड फियर इश्यूज हैं, हो सकता है इनके बेबी भी हों, तो ये भी एनर्जी यहाँ पर नज़र आ रही है। क्योंकि कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो सिंगल मदर सिंगल फादर भी रीडिंग को देखते हैं, ठीक है, उनका उनका मतलब किसी के साथ डाइवोर्स हो चुका है। अब ये भी देखो एक तरीके से नियति होती है, आपका उनके साथ उतना ही कर्मा लिखा हुआ था, तो कर्मा क्रिएट करने के बाद आपकी वो चीज़ें हुई। यहाँ पर इंसान अपने आप को लिमिट कर लेता है कि अब मेरा कुछ नहीं हो सकता, तो आपको ऐसा कभी नहीं सोचना है, अपने आप को कभी लिमिट ना करें, ठीक है। हमेशा एक दरवाज़ा बंद होते ही दूसरा दरवाज़ा खुलता है, तो हमेशा अपॉर्चुनिटीज़ के लिए कभी ना ना बोलें और यूनिवर्स को बोलें कि जो भी बेहतर से बेहतरीन हो सकता है आपके लिए करें। इसके अलावा इस पर्सन की एनर्जी है वन टू थ्री। यूनिवर्स हमेशा इस पर्सन को पॉजिटिव साइन दिखाते हैं, जैसे one two three angel number दिखा के बोल रहे हैं कि आप यूनियन की तरफ आगे बढ़ रहे हो, यूनिवर्स आपको जज कर रहा है, आपको आ, सही रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। Judgement is coming, justice will be served. Universe कह रहे हैं कि जस्टिस होगा, डोंट वरी, जस्टिस होगा। अगर आपके साथ भी चीज़ें हुई हैं स्पिरिचुअल अवेकनिंग में, आपने इतनी परीक्षा दी है, आपको पीड़ा मिली है, तो आपके साथ भी जस्टिस ज़रूर होगा, टेंशन नहीं लो, जस्टिस विल बी सर्व्ड, ठीक है ना।
यहाँ पर इस पर्सन की एनर्जी ये है कि इल्यूजनरी चीज़ें इस पर्सन के दिमाग में बहुत ज़्यादा चलती हैं। हो सकता है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा इल्यूजन्स में रहते हैं, क्योंकि इल्यूजन्स में आप इसीलिए पड़ जाते हो स्पिरिचुअल अवेकनिंग, वो एक टाइम परीक्षा का समय है आपका, प्रारब्ध आपका नष्ट हो रहा है। उस वक्त भी अगर आप अपने आप को चीखेंगे, चिल्लाएंगे, लोगों को ब्लेम करेंगे तो आप कर्मा काटेंगे नहीं और बढ़ाएंगे। तो यूनिवर्स उस, उस समय पर आपको माफ़ी प्रैक्टिस करने के लिए बोलता है, होपोनोपोनो प्रेयर करने के लिए बोलता है कि माफ़ी प्रैक्टिस करो, जितना जल्दी हो सके प्रारब्ध का कर्मा आपका नष्ट हो उतनी जल्दी आपके न्यू डोर्स ओपन होंगे। लेकिन इंसान को अवेयरनेस ना होने की वजह से वो यूनिवर्स को ही ब्लेम करने लगता है, इंसानों को ब्लेम करने लगता है और, और ज़्यादा इल्यूजन में फंस जाते हैं। यहाँ पर कम्युनिकेशन का मैसेज आया है, आपके पार्टनर को सबसे पहले यूनिवर्स ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप बातचीत पर थोड़ा ध्यान दें। तो यूनिवर्स इस पर्सन को बताने की कोशिश करें कि ऐसे कोई अंतर्यामी नहीं है लोग कि आप कुछ ना बोलें, उन्हें कुछ ना समझें और वो आपको आपकी बातों को बिना कहे समझ लें। तो अपनी बातों को कहना सीखो, मुंह से निकालना सीखो, बोलो उनको कि मैं क्या सोचता हूँ, मैं क्या चाहता हूँ, मेरी क्या ख्वाहिश है, मैं क्या बताना चाहता हूँ। मतलब अपनी बातों को क्लैरिटी के साथ बोलो। ऐसा नहीं कि आप अपनी बातों को छुपाएं और फिर लोगों से एक्सपेक्ट करें कि वो आपकी बातों को समझें। ऐसे कोई अंतर्यामी यहाँ पर नहीं है। ऐसे यूनिवर्स इस पर्सन को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और देखते हैं हम, देखिए आपके इस पर्सन की लाइफ में लगातार टावर मोमेंट चल रहे हैं। मैंने आपको पहले ही बताया था, कल की रीडिंग में भी आया था, लगातार इस पर्सन की ज़िंदगी में टावर मोमेंट चल रहे हैं और ये पर्सन को लग रहा है कि सब कुछ खत्म हो गया है। लेकिन कहते हैं ना कि जहाँ पर आपको लगे सब कुछ खत्म हो गया, वहीं से एक नई शुरुआत होती है। यहाँ पर अभी पिक्चर बाकी है। यूनिवर्स इस पर्सन से बोल रहे हैं कि सब कुछ खत्म नहीं हुआ है, अभी पिक्चर बाकी है, अभी कुछ चीज़ें बाकी हैं, स्टेबिलिटी बाकी है। मजिशियन का कार्ड है, फोर ऑफ वॉन्ड्स है, अभी तो स्टेबिलिटी आई नहीं है। आप चिंता ना करें, जो कुछ भी हमने आपकी ज़िंदगी से उखाड़ बाहर फेंका है, जो भी निकाल दिया आपकी लाइफ से, उसके जगह पर हम आपको कुछ बेहतरीन ही देंगे, किसी अच्छी चीज़ से उसको रिप्लेस करेंगे। तो अभी स्टेबिलिटी आना बाकी है। तो ऐसा ना सोचे कि सब कुछ ख़त्म हो गया, सब कुछ बर्बाद हो गया, अब आपको कुछ मिल नहीं सकता, आपकी लाइफ हेल हो गई, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। आपका पार्टनर कंटिन्यूसली यही सोच रहा है और जब आप यही सोचते हो तो यही चीज़ें मैनिफेस्ट होने लगती हैं, यही सबकॉन्शियस में जाने लगती है। इसलिए कहते हैं ना पॉजिटिव थिंकिंग, पॉजिटिव सोचो, ठीक है, पॉजिटिव रहो। आपको परमात्मा रीडिंग तक इसीलिए भेजता है ताकि आप पॉजिटिव रहें, आप नेगेटिव ना सोचें, नेगेटिव थिंकिंग ना रखें, सबकॉन्शियस को नेगेटिव थॉट्स ना दें, पॉजिटिव रहें ताकि पॉजिटिव ही आपको आउटकम मिल सके, पॉजिटिव चीज़ें आपकी लाइफ के अंदर मैनिफेस्ट हो सकें। ये आपके पर्सन की ओवरऑल सिचुएशन है। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.